नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए आशापूर्णा देवी जी की कहानी एहसास। आशापूर्णा देवी जी की अन्य कहानी आपको हमारी PLAYLIST से मिल जाएंगी, लिंक आपको आई बटन और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। खिड़की से दिखाई पड़ा नानू। नानू की माँ का नानू गेट खोलकर भीतर आ रहा है। भैंस का जैसे काले पथरीले बदन पर कोरा लाल गमछा लपेट रखा है। कोरे थान की धोती पहने, बाल इतने रूखे जैसे रस्सी हो। इधर उधर देखते देखते सावधानी से भीतर आ रहा है। देखते ही तो मेरे बदन में आग लग गई। जरूरी माँ के श्राद्ध में कुछ देना होगा। बाबू इसी का रोना लेकर आया है, और क्या हो सकता है। अब माँ की मौत का नाम लेकर कुछ दिन के गांजे का खर्चा तो उठाना ही था। अब तक उसकी अधमरी सी माँ अपना खून पसीना एक कर इसी बात को तो निभाती रही, मगर सिर्फ नशे का ही खर्चा। नानू के उस पथरीले सांचे को बनाए रखने के सारे उपकरण कौन जुटाता आया। अपने आप को निचोड़ कर दिन रात खून पसीना एक कर कितनी तरकीबों से जो कुछ कमाती थी सब कुछ तो उस नालायक गंजड़े बेटे के नैवेद्य में ही लुटा देती। केवल चार पांच घर बर्तन मांजना ही तो नहीं। जब देखो नानू की माँ हड़बड़ाकर चली जा रही है, जा रही है एक बाल्टी कपड़ा साबुन लगाकर धोने चली जा रही है, एक टोकरी गोबर लेकर गोईठा डालने चली जा रही है किसी बाजार का सामान ढोते हुए। इस छोटे से मोहल्ले में नानू की माँ को ना पहचानने वाला कोई नहीं। जब नानू साल भर का था तब नानू के माँ बाप पता नहीं कैसे कैसे कहाँ से होकर यहीं पहुंच गए थे, या शायद अकाल पीड़ित होकर ही चले आए थे। नानू का बाप मोती राजमिस्त्री का काम करता था, लेकिन कितने दिन तक कर सका। एक दिन अचानक मर गया, बीवी बच्चे को डुबाकर। नानू तब ढाई वर्ष का था। तब से नानू की माँ का जीवन संघर्ष चल रहा है। दो तीन घर और पकड़ लिए उसने। भीतर ही भीतर नानू विशाल और भयंकर होकर बढ़ता चला गया। उसके हाथ गंजड़ भी। सुना है गांजा पीने से चेहरा सूख जाता है, पर नानू उसका व्यतिक्रम है। माँ बेटा आकृति और प्रकृति दोनों में ही विपरीत। जवान बेटा जंगली सुअर की तरह यहाँ वहाँ घूमता रहता है और चमगादड़ जैसी माँ तो जी तोड़कर मेहनत करती। अरे उसे खिलाने के लिए इतना सर पर चढ़ाना क्यों? यह पूछने पर नानू की माँ सहज भाव से बोलती, नहीं तो छोड़ेगा क्या बाबू, वह राक्षस हड्डी पसली एक कर देगा मारकर। भूख लगने से अभागे को कुछ दिखाई सुनाई नहीं पड़ता। घर के काम में एक दिन का तक नहीं लाता, दिन नहीं रात नहीं कहाँ कहाँ घूमता रहता है। और पेट में आग लगे तो सांड जैसे चिंगाड़ते हुए आएगा और कहेगा जल्दी भात दे, एक मिनट नहीं रुकेगा बाबू, देर होने से हमको पकड़कर ऐसे मार गएगा कि ऐसे मारेगा। बड़े सहज ढंग से कहती। इस कथन में कहीं कोई दुख या नाराजगी नहीं झलकती।
मजे की बात तो यह है कि नानू का वह पेट दिन में कम से कम तीन चार बार दहक उठता और उस ज्वाला की निवृत्ति भात छोड़कर और किसी चीज से नहीं होती। यहाँ तक कि कभी गलती से भी अगर भात की जगह चूड़ा मुड़ी या मालिक के घर से लाई बासी रोटी सामने लाकर रख दी, तब वह माँ के मुंह पर फेंक कर बोलता, यह पिंड अपने बाप के श्राद्ध में दे जाकर। ये सब कहानी नानू की माँ लोगों को सुनाती, अपना दुखड़ा रोती। अंत में कहती, भात बिना नालायक राक्षस को आंख से कुछ सूझता ही नहीं, करे तो क्या करे। नानू की माँ अपना पेट पांच घर की रोटी चाय से ही भरकर हांडी हांडी का सारा भात नानू के आगे ही धर देती। पर बेटे के विषय में नालायक, राक्षस, अभागा, दुश्मन जैसे विशेषणों के बावजूद नानू की माँ का अपार पुत्र स्नेह किसी से छिपा नहीं था। बेटे के लिए सारे पड़ोस के दादा बाबुओं के छोड़े हुए शर्ट पैंट से अपना घर भर डालती। नानू की माँ नानू को क्या क्या खाना पसंद है उसकी एक लंबी तालिका पेश कर पड़ोस की गृहिणियों से कुछ ना कुछ बटोर कर ले आती। पर यह सब तो बीती बातें हैं, आती हैं नहीं आती थी। अभी तो हाल में जिस दिन भोर अंधेरे किसी खटाल से गोबर चुनने को गई, उसी दिन भागती हुई लॉरी के नीचे नानू की माँ ने अपनी अंतिम शैया बिछा ली। नानू की माँ की मौत से सभी को बड़ा आघात लगा। ऐसी बात नहीं, मगर ऐसी बेमौत पर सभी के मुंह से आह निकल गई। और नानू की माँ कितना अच्छा बर्तन मांजती थी, कितने साफ कपड़े धोती थी, इन सब का उल्लेख कर सभी ने उसके लिए यह यश वाक्य कह दिया, नानू की माँ जैसी और कोई नहीं होगी। चिंता की अगली धारा ऐसी रही कि बुढ़िया मरकर जी गई और उस नालायक मूर्ख बेटे से तो छुटकारा मिल गया। जब तक जिंदा रहती वही बेटा उसे भून भून कर खाता। तो नानू की माँ जलने से बच गई, इसका अर्थ यह तो नहीं कि नानू मोहल्ले वालों को जलाने लगे। यह कैसे होने दिया जा सकता था। नानू को गेट से आते देखकर अपने आप को कठोर कर लिया मैं, मैंने और मन ही मन तैयार होने लगा। नानू अगर रो धोकर सहायता मांगे तो कैसे कठोर जवाब देकर जीवन भर के लिए उसकी आशा की जड़ पर वार कर दूंगा। पहली ही रात बिल्लू को चुप करा दो तो अच्छा। एक बार दया दिखाई कि फंस गए। माया ममता के घर में ताला लगाकर रखना ही बुद्धिमानी है, अतः बुद्धिमान होने का स्थिर संकल्प कर बैठा। मगर यह क्या, ये कैसी अनहोनी प्रार्थना नानू की। नानू की प्रार्थना की वस्तु रुपए पैसे नहीं, भात कपड़े नहीं, सिर्फ एक तस्वीर। तस्वीर। हैरान होकर पूछा मैंने, तस्वीर मतलब किसकी तस्वीर? कैलेंडर की? क्या पता, शायद अभागा दीवार पर टंगे किसी कैलेंडर की सुंदर नारी मूर्ति पर ही मन मिटा हो, परंतु चेहरे के भाव कुछ और ही कहते हैं। मेरे प्रश्न सुनकर नानू ने अपनी लाल लाल आंखें उठाकर देखा। गांजाखोरों की आंखें लाल ही होती हैं, उसमें तो कोई नई बात नहीं, मगर नानू की वे लाल लाल आंखें कितनी बड़ी हुआ करती थी, ऐसे भीतर धस गई कब? इन थोड़े दिनों में उसका चेहरा चौड़े थाल जैसा चेहरा सूख कर छड़ी जैसा कैसा हो गया, अर्थात पेट पूजा ठीक से ना होने पर उसका पर्वत जैसा आकार भी डगमगाने लगा। खाना पीना नहीं मिल रहा होगा शायद, मगर यह बात पूछकर जिम्मेदारी अपने ऊपर लेने की हिम्मत नहीं होती।
सच ही तो है, एक माँ के सिवा त्रिभुवन में उसका और कोई सगा था भी तो नहीं। किसे पड़ी है उसके लिए भात पका दे, भात का खर्चा ही कौन देगा। नानू की माँ की यह बात याद आ गई। भात बिना सब जगह अंधेरा दिखता है नालायक को। आज के दिन कुछ खाकर जाने को कह देता तो अच्छा होता। नहीं नहीं, जरूरत नहीं, कंगाल को साग का खेत नहीं दिखाना चाहिए। यह ऋषि वाक्य है। दिखाने का अर्थ है नहर खोदकर मगरमच्छ को आमंत्रित करना। नहीं नहीं, उसे कुछ सीख मिलनी चाहिए। अब समझ में आएगा कितने धान में कितना चावल निकलता है। समझ में आएगा कि हाथ पैर नहीं हिलाने से भात नहीं जुटता। लड़के का चेहरा बहुत ही सूखा हुआ था। हट्टा कट्टा चेहरा जब सूखता है तो और भी करुण लगता है, मगर लगता है किसी न किसी की स्नेह छाया मिल ही गई है, नहीं तो कौन उसे शुद्ध करने के लिए नई धोती और नया गमछा दे गया। कौन दे गया पूछते हुए भी संभल गया। जवाब पाने का अर्थ ही अपने दोष को उभारना। दूसरे लोग मानवता दर्शा रहे हैं और मैं नहीं, यह कोई सुखद अनुभूति तो नहीं है। उसमें तो अज्ञानता ही भली। अज्ञानी को अपराध का बोध नहीं होता। वह कुछ देर चुप रहा। नानू भी सर झुकाकर नानू अपनी कठोर उंगलियों से धरती पर लकीरें खींचता रहा। फिर लंबी सांस छोड़कर बोला, नहीं बाबू, वह तस्वीर नहीं, फोटो वाली तस्वीर। छोटे भैया की शादी के समय सब लोगों को लेकर जो ग्रुप फोटो करवाया गया था ना, वही एक चाहिए। सुनकर मैं और भी हैरान हो गया। छोटे भैया की शादी के समय का ग्रुप फोटो, उस फोटो से तुझे क्या काम? नानू अपने कोरे गमछे के कोने से आंखें पहुंचकर भर्राई आवाज में बोला, उसमें माँ है बाबूजी। उसमें माँ है तेरी? नानू उदास स्वर में बोला, हाँ बाबू, बड़े भैया के मुन्ने को गोद में लिए। पता नहीं था मुझे, ध्यान से कभी देखा भी नहीं। मगर बात क्या है, सचमुच मातृभक्ति उमड़ने लगी है या कोई चालबाजी? शायद हम हमदर्दी जगाकर असली बात पर आ जाएगा। गंभीर स्वर में मैंने कहा, माँ की तस्वीर उसमें है तो क्या हुआ, ले जाकर पूजा करेगा? नानू ने अपनी लाल लाल आंखों को एक बार उठाकर ही सर झुका लिया। उसी तरह जमीन पर अदृश्य लेखन की लकीरें खींचते खींचते और भी उदास स्वर में बोला, उसी के लिए तो मांग रहा हूँ बाबूजी, घर के कोने में पीढ़े पर बिठाकर रोज सवेरे फूल चढ़ाकर पूजा करूंगा। क्या बोला? सचमुच माँ की तस्वीर की फूल देकर पूजा करेगा? कठोर स्वर में मैंने कहा, नालायक पाजी बंदर कहीं का, नखरे दिखाने के लिए कोई और जगह नहीं मिली? जीवन भर माँ को सताता रहा, मारपीट करता रहा, मातृभक्ति दिखाने चला है। आवाज कुछ अधिक ही कठोर हो गई, मगर नानू का स्वर इतना कर्कश था यह तो पता नहीं था। अचानक नानू अपने कठोर कर्कश स्वर को और भी विभत्स बनाकर जोर जोर से रो पड़ा। समझ में नहीं आया बाबू, नहीं समझ आया, पहले भी समझ में नहीं आया। भगवान का बनाया ये चाँद सूरज, ये हवा रोशनी ध्यान लगाकर देखा है कभी? जन्म से ही माँ को उसी भगवान के चाँद सूरज की तरह देखता है, कभी कुछ बदलाव नहीं। कभी नहीं सोचा था कि माँ भी किसी दिन मर जाएगी।